नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। जिंदगी में कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता, जिंदगी में कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता। जो है आपके पास उसको संभल कर रखना, क्योंकि एक बार खोकर प्यार फिर दोबारा नहीं मिलता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। चिंगारी का खौफ ना दो हमें, दिल में आग का दरिया बसाए बैठे हैं। जल जाते कब के इस आग में, मगर खुद को आंसुओं में भिगोए बैठे हैं। मरने वालों को रोने वाले हजार मिल जाएँगे, मगर जो जिंदा है उसे समझने वाला एक भी नहीं मिलता। आपको भी कभी कोई समझने वाला नहीं मिला, पर आप चिंता मत करें और अपनी मंजिल पर ध्यान दें। लोगों को अपने आप एक दिन आपकी अहमियत जरूर पता चलेगी। रुखसत हुए तेरी गली से हम आज कुछ इस कदर, लोगों के मुंह पे राम नाम था और मेरे दिल में बस तेरा नाम था। कभी पत्थर की ठोकर से भी आती नहीं खरोच, और कभी एक जरा सी बात पर इंसान बिखर जाता है। आपको भी कभी भी किसी की बात को दिल पर लगाकर बिखरना नहीं, आपको हर कदम पर संभल कर चलना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ कलर यानी कि रंग रहने वाला है गहरा लाल, और जो आपके लिए लकी नंबर रहेगा वो आज के लिए रहेगा दो। आज का जो दिन है वो आपके लिए कंफ्यूजन से भरा और फैसला लेने में गलतियों वाला हो सकता है, यानी कि आप जो है ठीक से फैसला नहीं ले पाएंगे आज के दिन। आप काम के भारी दबाव में रह सकते हैं। आपके लिए दिन काफ़ी जो है वो तनावपूर्ण हो सकता है। आप काम में भारी दबाव जो महसूस कर सकते हैं। आपके लिए दिन काफ़ी तनावयुक्त रहेगा। इस मामले में आपको खुद कोई फैसला लेने की बजाय किसी एक्सपर्ट से राय लीजिए, मेरी माने तो ये बेटर रहेगा। विपरीत परिस्थितियों में भी आप अपने लिए कुछ समय निकाल सकते हैं। आपको साहस का फल मिल सकता है। धैर्य बनाकर भी रखना होगा आज। अपने सपनों और महत्वाकांक्षाओं को आज साकार रूप देने का जो है बहुत ही अच्छा मौका मिलेगा। योजनाएं बना सकते हैं इसके लिए। दूसरों से सलाह लेने की जो है आपके लिए आज ज़्यादा बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। दिल की आवाज़ भी सुनिएगा और हाँ, उस पर अमल भी ज़रूर कीजिएगा। कुदरत आज आपको बहुत ही अच्छे अवसर प्रदान करेगी, जिससे आपको भरपूर मात्रा में फ़ायदा उठाना हो सकता है। ये जो है कुदरत आपको जो चीज़ें प्रदान करेंगी वो किसी भी रूप में हो सकती है। रुपए पैसे के मामले में किसी पर विश्वास तो मत कीजिएगा आज के दिन, और हाँ, कोई फैसला भी मत लीजिएगा। कर्मचारियों से संबंध खराब ना हो, क्योंकि उनका सहयोग आपके लिए ज़रूरी है। साथ ही कोर्ट से रिलेटेड मामलों को आज स्थगित ही रखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि आज जो है फैसला थोड़ा बहुत आपके हाथ में नहीं रहेगा।
आज का दिन आपके लिए मिश्रित फलदायक साबित हो सकता है, यानी कुछ होगा अच्छा भी और नहीं भी। प्रोफेशनल मामलों में दिन आपके लिए ज़्यादा भी बुरा नहीं है। दिन खत्म होने तक आप लाभ की स्थितियों में आ सकते हैं या फिर नुकसान को रिकवर भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, आपको पर्सनल जीवन में कुछ संघर्ष करना पड़ सकता है। आपके किसी नए रोमांटिक रिश्ते का आगाज होगा, इसके चलते मन में खुशी बनी रहेगी और हाँ, कोई पुराना रिश्ता आज खत्म भी हो सकता है, यानी कि दोनों चीज़ें बनी हुई हैं, कुछ भी हो सकता है। आज अगर किसी पॉलिसी में पैसा लगाने की सोचते हैं तो फौरन फैसला लें, स्थिति आपके पक्ष में रहेंगी। साथ ही रुके हुए जो सरकारी कामों में समाधान मिलने के आसार हैं, इसलिए इन पर भी आज आपको पूरा फोकस करना होगा। यानी कि जो चीज़ें सरकारी चीज़ों से रिलेटेड है, गवर्नमेंट से रिलेटेड है, उन पर आज आपको काम करना होगा, आपको पूरा फोकस करना होगा ताकि वो चीज़ें हैं वो जल्दी से जल्दी सॉल्व हो सके। इनकम के साथ साथ आज खर्चे की अधिकता भी ज़्यादा बनी रहेगी। बाहरी व्यक्ति का हस्तक्षेप अपने परिवार या व्यवसाय में मत होने दीजिएगा, वरना लड़ाई झगड़ा हो सकता है। मैं तो हमेशा कहती हूँ कि तीसरे बंदे को अपने रिलेशन में, अपने बिजनेस में, अपने घर परिवार में मत आने दीजिएगा तो बेटर रहेगा, क्योंकि इसकी वजह से है कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। घर के बुजुर्गों की भी देखभाल आज आपको करनी होगी, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उनको बहुत अच्छा लगेगा। बात करते हैं बिजनेस और करियर की, तो व्यवसायिक स्थल पर की गई मेहनत के बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आज आपको कुछ लोगों को जो है रिजल्ट अच्छे नहीं मिल पाएंगे, जिसके कारण खिन्नता बनी रहेगी। लेकिन हाँ, उच्च अधिकारियों से संबंध भी मधुर बनाकर रखिएगा। कोई सरकारी टेंडर या सरकारी संस्थाओं से रिलेटेड अनुबंध प्राप्त हो सकते हैं आपको। आज आपको बॉस से भी काफ़ी अच्छी प्रशंसा मिल सकती है। जल्द ही उन्नति के आसार हैं। उन्नति मतलब है कि आपकी प्रमोशन भी वो कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इसलिए आज का दिन तरक्की देने वाला होगा। कोई नया अनुबंध मिल सकता है। जैसा कि मैंने कहा, मीडिया और रचनात्मक व्यवसाय से जुड़े लोग आज कुछ अच्छा काम करने की वजह से पुरस्कार से के दावेदार भी बन सकते हैं। आज आपको अधिकारियों की नाराजगी का शिकार भी कई लोगों को होना पड़ सकता है। याद रखिए, कुछ लोगों को ऐसा होना पड़ सकता है। अगर आप अपने आप को ठीक रखेंगे, हर काम में परफेक्शन रखेंगे, उनसे रिलेशन अच्छा बनाएंगे, तो यकीन मानिए सब कुछ अपने आप ही धीरे धीरे ठीक होता चला जाएगा। इसी के साथ साथ ही आज आपको करियर के लिहाज से हर एक चीज़ को, हर एक पहलू को सोच समझ कर और विचार कर कर ही देखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके लिए मुश्किल हो सकती है। आज आपको जो है आपके जो परिवार में भी बहुत अच्छा माहौल रहेगा, जिसके कारण जो है आपका जो फोकस है अपने बिजनेस की ओर लगातार बढ़ता नजर आएगा। तो ये थे हमने बात की अभी बिजनेस और करियर की। तो बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि व्यवसायिक उपलब्धियों की खुशी परिवार के मेंबर्स को भी खुशी प्रदान कर सकती है। इसी के साथ ही संबंध बहुत ही बढ़िया रहेंगे, मजबूत रहेंगे। आप एक दूसरे की भावनाओं को समझ सकते हैं भली भांति।
आज आपको किसी रिश्ते में अपमानजनक स्थिति का सामना भी करना पड़ सकता है। किसी से भी बातें करें लेकिन संभल कर कीजिएगा। हो सकता है कि आपके अपनों से ही आपकी बहस हो जाए और वो रूठ जाए, ऐसा मत होने दीजिएगा। बल्कि आज आपको अपनी वाणी को तोल मोल कर ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। आज प्रेम प्रसंगों से दूरी बनाकर रखना होगा क्योंकि इनकी वजह से कुछ टेंशन्स पैदा हो सकती है। पारिवारिक वातावरण को आज आप मधुर बनाने का आपका विशेष दायित्व है। आप ये जो है ज़रूर कीजिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। शादी के बाद आगे बढ़ सकती है, प्रेम संबंधों को परिवार की रजामंदी मिल सकती है। तो चलिए अब खुश हो जाइए, आपका जो लव लाइफ वाला रिश्ता है वो अब शादीशुदा ज़िंदगी में बदलने वाला है। तो ये थी बात की हमने अभी लव लाइफ की और अब हम बात करेंगे आज के हेल्थ के बारे में। तो आज आपकी जो सेहत कहती है कि सेहत आपकी भरपूर मात्रा में बढ़िया रहेगी। अपने विचारों को पॉजिटिव बनाकर रखना होगा और हाँ, गैस और बदहजमी से रिलेटेड कोई भी चीज़ें हैं, भारी चीज़ें हैं, मत खाइएगा। स्पेशली जो वाइट चीज़ें होती हैं जिसमें गैस ज़्यादा करती है, जैसे कि माँ की दाल है, जैसे कि अब राजमा है, इन सब चीज़ों से आप परहेज़ कीजिएगा, आज मत खाइएगा। आज आपको पीठ या कमर में दर्द की शिकायत भी रह सकती है। तनाव के कारण आपको शारीरिक शिथिलता भी महसूस हो सकती है आप में। इसी के साथ साथ आज वाहन भी सावधानी से आपको चलाना होगा। गिरने या चोट लगने की संभावना नजर आ रही है। बेहतर यही होगा कि ड्राइविंग ना करें। अगर आप मजबूरी है ड्राइविंग करना चाहते हैं तो सावधानी बरतनी होगी, एहतियात बरती और हाँ, साथ में जो अपनी डॉक्यूमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट उनको लेना साथ में मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको घर से निकलते वक्त है जो है आज कुछ मीठा या फिर सफ़ेद चीज़ खाकर निकलनी चाहिए। साथ ही में अगर आप लाल चंदन का तिलक लगाते हैं अपने माथे पर तो इससे भी पॉजिटिव ऊर्जाएं बनी रहती है और साथ ही में अगर आप अपने इष्ट देव को प्रसन्न करते हैं तो और भी बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।